नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है सात जनवरी शुक्रवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। सीएम अशोक गहलोत ने प्रदेश में फिलहाल लॉकडाउन लगाने से साफ इनकार कर दिया है। गहलोत ने लोगों से अपील की है कि सभी सावधानी बरतें, वैक्सीन लगवाएं और मास्क का उपयोग करें। गहलोत ने गुरुवार को पीसीसी में मीडिया से बातचीत में कहा कि कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर सरकार चिंतित है। गहलोत ने कहा कि राजस्थान में अभी सरकार लॉकडाउन का कोई विचार नहीं कर रही है। गहलोत ने कहा कि सरकार चाहती है कि सभी लोग कोविड प्रोटोकॉल का पूरा पालन करें, सोशल डिस्टेंस मेंटेन करें, हाथों को सैनिटाइज करें, मास्क लगाएं और वैक्सीन की दोनों डोज लगाएं। ये बहुत ज़रूरी है। अभी जो लोग अस्पतालों में भर्ती हो रहे हैं उनमें एक भी सीरियस नहीं है। इसका कारण है कि ज़्यादातर लोगों को वैक्सीन लगी हुई है। सबको वैक्सीन लगाना इसलिए ज़रूरी है। उन्होंने बताया कि कोरोना की पहली दूसरी लहर और अब में फ़र्क है। पंजाब में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काफिले की सुरक्षा में चूक के 24 घंटे बाद कांग्रेस आलाकमान ने मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी से बातचीत की है। कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने इस मामले की विस्तृत जानकारी चन्नी से ली है। उन्होंने चन्नी से कहा कि मोदी पूरे देश के प्रधानमंत्री हैं, इसलिए उनकी सुरक्षा का पूरा ध्यान रखा जाना चाहिए। सोनिया ने चन्नी से कहा कि इस मामले में जो भी जिम्मेदार हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। इस दौरे को लेकर सुरक्षा के पूरे बंदोबस्त किए जाने चाहिए थे। नीट परीक्षा में ओबीसी को 27 प्रतिशत और ईडब्ल्यूएस को 10 प्रतिशत रिजर्वेशन देने के केंद्र के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना आदेश सुरक्षित कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट में मामले के लंबित होने के चलते नीट पीजी काउंसलिंग फिलहाल होल्ड पर रखी गई है। सुप्रीम कोर्ट सात जनवरी से सभी मामलों की सुनवाई केवल वर्चुअल मोड में करेगा। इस दौरान सभी जजों को अपने आवासीय कार्यालयों से काम करने का निर्देश जारी किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने एक सर्कुलर के माध्यम से कहा है कि 10 जनवरी से केवल अत्यंत जरूरी मामलों, ताज़ा मामलों, स्थगन, नजरबंदी और निश्चित तारीख के मामलों से जुड़े जमानत मामलों को कोर्ट के सामने लिस्टेड किया जाएगा। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने शुक्रवार को यानी 7 जनवरी और शनिवार 8 जनवरी को कांग्रेस वर्किंग कमेटी की दिल्ली में मीटिंग बुलाई है। इस मीटिंग में गोवा और पंजाब के पार्टी प्रत्याशियों की घोषणा की जाएगी। 7 जनवरी को गोवा और 8 जनवरी को पंजाब के प्रत्याशियों का ऐलान किया जाएगा। दोनों बैठकें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होंगी। पंजाब के अमृतसर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर गुरुवार को इटली से पहुंची एक charter flight Y U six six one में 125 यात्री संक्रमित मिले हैं। फ्लाइट में कुल एक सौ उन्यासी पैसेंजर सवार थे। सभी संक्रमितों को उनके संबंधित जिलों में 10 एम्बुलेंस से शिफ्ट कर जिला अस्पतालों में क्वारंटाइन किया गया है। एयरपोर्ट पर कोरोना बम फूटने से हड़कंप मच गया है। ये पहली बार है जब किसी एक फ्लाइट में इतनी ज़्यादा संख्या में कोरोना संक्रमित मिले हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। गहलोत कोरोना की दूसरी लहर में भी संक्रमित हुए थे। उन्होंने ट्वीट करके कोरोना संक्रमित होने की जानकारी दी है। उन्हें वैक्सीन की दोनों डोज भी लगी है। इससे पहले उनके बेटे वैभव गहलोत भी बुधवार को पॉजिटिव आए थे। गहलोत ने बताया कि गुरुवार शाम ही मैंने कोविड टेस्ट कराया था, ये पॉजिटिव आया है। मुख्यमंत्री को बेहद हल्के लक्षण हैं। सूत्रों के मुताबिक वे घर पर ही आइसोलेट हो गए हैं। उन्होंने संपर्क में आए लोगों को कोरोना टेस्ट कराने की सलाह दी है। गहलोत ने गुरुवार दोपहर को ही प्रदेश कांग्रेस कमेटी कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया था।
कोरोना और ओमिक्रॉन वेरिएंट के बढ़ते मामलों के बाद रेलवे भी अलर्ट हो गया है। ट्रेन में सफर करने वाले यात्रियों के स्वास्थ्य और सुरक्षा को लेकर रेलवे ने कई पाबंदियां लगा दी है। यात्रा का कंफर्म टिकट होने के बावजूद अगर यात्री थोड़ा भी अस्वस्थ है तो ट्रेन में चढ़ने से रोक दिया जाएगा। यात्री सफर के दौरान अपनी सीट किसी दूसरे से एक्सचेंज नहीं कर पाएगा। साथ ही प्लेटफॉर्म पर पहुंचने से अपने थर्मल स्क्रीनिंग और टिकट की जांच अनिवार्य कर दी गई है। रेलवे स्टेशन पर यात्रियों की कोरोना जांच भी की जा रही है। सवाई माधोपुर चौथ का बरवाड़ा में हर साल माघ महीने की चतुर्थी पर लगने वाला सात दिवसीय लक्खी मेला इस बार निरस्त कर दिया गया है। मेले को लेकर गुरुवार को कलेक्टर सवाई माधोपुर में जनप्रतिनिधियों तथा अधिकारियों की बैठक हुई, जिसमें सभी से सुझाव लिया गया, जिसके बाद उन सुझाव के आधार पर कलेक्टर राजेंद्र किशन ने इस बार मेला निरस्त करने का निर्णय लिया। मंदिर के पट बंद किए जाएंगे या नहीं, इसके बारे में निर्णय बाद में किया जाएगा। राजस्थान में कोविड 19 वायरस से संक्रमित मामलों की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है। करौली जिले में कोविड 19 के संक्रमण की रोकथाम और बचाव को देखते हुए कलेक्टर सिद्धार्थ सिहाग ने गुरुवार को एक आदेश जारी किया है, जिसमें जिले के नगरीय क्षेत्र के आठवीं तक के स्कूल को 17 जनवरी तक बंद रखने के निर्देश दिए गए हैं। कलेक्टर सिद्धार्थ सिहाग ने बताया कि करौली जिले की नगर परिषद करौली, हिंडौन और नगर पालिका टोडा भीम व सपोटरा की नगरीय सीमाओं में संचालित सभी सरकारी एवं निजी स्कूलों में कक्षा एक से आठ तक की ऑफलाइन शिक्षण गतिविधियों को 7 जनवरी से 17 जनवरी तक तत्काल प्रभाव से बंद कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि ऑनलाइन अध्ययन की सुविधा निरंतर संचालित रहेगी। पूरे राजस्थान में वोटर्स लिस्ट को रिवाइज करने का काम पूरा हो गया है। जयपुर जिले में 19 विधानसभा क्षेत्रों में इस साल एक लाख अठहत्तर हजार से ज़्यादा नए वोटर्स जुड़े हैं। इसमें खास बात यह है कि पहली बार ऐसा हुआ है जब पुरुषों के मुकाबले महिलाओं की संख्या ज़्यादा रही। विधानसभा वार स्थिति देखें तो इस बार सबसे ज़्यादा नाम बगरू विधानसभा क्षेत्र में जोड़े गए हैं। उप जिला निर्वाचन अधिकारी जयपुर राजेंद्र सिंह चारण ने बताया कि एक नवंबर से नाम जोड़ने का काम शुरू किया गया। इस दौरान बूथ लेवल पर स्कूलों में कैंप लगाकर बीएलओ के जरिए नाम जोड़ने की कार्यवाही की गई। सभी 19 विधानसभा क्षेत्रों में अट्ठासी हजार आठ सौ अट्ठाईस पुरुषों ने जबकि नब्बे हजार महिलाओं ने वोटर लिस्ट में नाम जोड़ने के लिए आवेदन किया। कोटा शहर के देवली अरब रोड स्थित एक होटल में गुरुवार को इन्वेस्ट समिट का आयोजन हुआ। समिट में कई निवेशकों ने भाग लिया। प्रभारी मंत्री व चिकित्सा मंत्री परसादी लाल मीणा की मौजूदगी में करीब 2100 करोड़ रुपए के एमओयू हुए, जिनमें एडीपीएल की ओर से तीन सौ छियासी करोड़, सोया बेस्ड प्लांट के लिए 230 crore, CNG fertiliser plant, medical college व इंडस्ट्रियल पार्क के लिए एमओयू हुए। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मंत्री परसादी लाल मीणा ने उद्योग नीति के बारे में निवेशकों को जानकारी दी। उन्होंने कहा कि राजस्थान में गुजरात से सस्ती बिजली है।
केंद्र ने राजस्थान बीजेपी के 16 नेताओं को राजनीतिक नियुक्तियों का तोहफा दिया है। राजस्थान में पार्टी के लिए लंबे समय से काम कर रहे नेताओं को अलग अलग सरकारी कंपनियां और उपक्रमों में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर और मेंबर बनाकर तीन साल के लिए नियुक्तियां दी गई है। नियुक्ति में उनके एजुकेशन और अनुभव को भी ध्यान में रखा गया है। पूर्व उपराष्ट्रपति भैरव सिंह के भतीजे राजेंद्र सिंह और पूर्व महापौर पंकज जोशी को भी मौका दिया है। गौरतलब है कि राजस्थान में 2023 में विधानसभा चुनाव होने हैं और 2024 में लोकसभा के चुनाव हैं। माना जा रहा है कि पार्टी के निष्ठावान कार्यकर्ताओं को सरकारी कंपनियों में नियुक्तियां देकर संगठन को मजबूती देने की कोशिश की गई है। राजस्थान सरकार ने नाथद्वारा में सात पीएचसी और वेलनेस सेंटर के नवीन भवन के लिए तीन करोड़ की राशि जारी की है। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर प्रकाश चंद्र शर्मा ने बताया कि नाथद्वारा विधानसभा के रेल मगरा पंचायत समिति के गांव खटुकड़ा, सांसेरा खेड़ा, चावंडिया और ढीली व खमनौर पंचायत समिति के कुम्हारिया खेड़ा, देलवाड़ा पंचायत समिति के बेरन और उलपुरा मंगरा के लिए पंद्रहवें वित्त आयोग के ग्रामीण कंपोनेंट मद में हर उप स्वास्थ्य केंद्र और हेल्थ वेलनेस सेंटर के लिए इकतालीस लाख की राशि स्वीकृत की गई है। राजस्थान सरकार ग्रीन हाइड्रो एनर्जी पॉलिसी बनाने जा रही है। इस पॉलिसी का मकसद सोलर एनर्जी को स्टोर कर इस्तेमाल में लेने, बिजली के साथ ऑक्सीजन, पेट्रोकेमिकल और बायो प्रोडक्ट्स का प्रोडक्शन करना है। प्रदेश में ग्रीन हाइड्रो एनर्जी को बढ़ावा देने के लिए सरकार प्रस्तावित नीति में ऐसी इंडस्ट्री आसानी से लगाने के प्रोविजन करेगी ताकि देश दुनिया के निवेशक ग्रीन हाइड्रो एनर्जी फील्ड में राजस्थान में इन्वेस्टमेंट के लिए मोटिवेट हो सके। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।